नमस्कार मैं लखन सालवी और आप देख रहे हैं डेली राजस्थान डेली राजस्थान के वीडियो लगातार देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ ही बेल आइकोन को भी दबा दीजिए ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे वो तुरंत आपको मिल जाए हम पहुँचे हैं भारतिय जहनता पार्टी के एक और ऐसे मजबूत और सक्रिये करिये करता के पास जो गोगुंदा विदान सवा क्षेत्र में काफी सक्रियता से यहां के आदिवसी वोट बैंक पर काफी मजबूत पकड़ी इनों ने बनाई है यह है उप्रधान पपुराना बील झाल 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 नमस्कार पपुजी नमस्कार सर पंचाइती राज चुनाओं को लेकर किस तरह का जोस है बिलकुल जोस है पूरा और बारते जंदा पाल्टी पूरी लगी हुए और हम इस बार वापस बड़े पहले जो बहुमत ता उससे भी ज्यादा बहुमत से फिर दुबारा बोट बन कोई दिखावे का तो लिए तो काम हमें कैसे बोट बनाना है हमारी जो कॉर कमिटी है हमारे विदायक मोदे परदान जी मंडले देख जी सब बैटके अपने अपने इस तरह पे जो जिमिदारिया सब अपना-पना काम कर रहे हैं और आप देखना आने वाले चुनाम में जो लोगों में उस्ता है जो इन पास सालों में जो काम किया है उन कामों को देखते हुए और हमारी पूरी टीम मजबूती से लगी हुए काम कर रहे हैं और अच्छे से हमारा बोट बने गा है पंचय समीती में इस बार परदान की सीट महिला की है पहले तक तो कयास लगाए जा है और वो परदान होगी क्या कहेंगे इस बारे में देखो अगर पुरूस की सीट आती तो अलग बाती लेकिन इस्टी महिला की सीट है तो हमारे क्या बारते जनता पार्टी में एक नियम में सुरू से की पूरी कोर कमेटी बैट के फैसला लेती है कोई एक वेक्ती नहीं ल किसान है और कमल का फूली लेकर हम लोग फिल्डी में जायेंगे और वही हमारा प्रदान बनेगा दावेदारी है आपकी मजबूत अब देखो इसमें दावेदारी के कुछ भी निसमें मेरा एकी नियम है कि मैंने अगले जब भी में सक्रिय राजनिती में आया हूं तब से मैंने हर जगे काम किया है जो भी संग्टन ने काम दिया वो काम किया है और आगे भी जो भी संग्टन मुझे दो जिमिदारी दे गया वह मैं बड़े इस तरह से आगे निबहिए वैसे आगे भी निबहता रहूंगा अभी आपने कहा कि जिस तरीके से आप सक्री राजनीती में आये पर यहां सवाल उड़ता है कि आप सक्री राजनीती में आये थे या लाए गए थे देखो यह तो एक में क्या सुरू से ही में पढ़ता था उस समसे में एक वो जिग्या सा थी का ऐसे काम करने के और मेरे मम्मी पहले क्राम पंचायत जो भी विजवावडी है वहां से लाने में कही वरिष्ट नेता है नारसींजी देवडा साब उनका भी एक है रोल है क्योंकि उनुने चोटा पड़ता था उस समय उन्होंने मेरो को चोटा बड़ता कॉटा काम हो ते तह कामों में लगार होना काम करोना चिखाया और इन सब के मारपत से और में जब उपरद तब सरपंच रहे तो आप एसपी की भुमी कानी बाते थे नहीं नहीं मैं तो चोटा था पड़ दा उसमय अच्छा अच्छा मैं तो पड़ता था लेकिन वह जिग्या से होती है वह सुरू से मुझे लगी एक उसामाची कारिकर्टा होने के नाते मेरो को लगा कि नहीं यह का अपने को करना चीए एक आप नौकरिय करोगे व्यक्तिकरत काम करो तो उसमें आप खुद का करोगे लेकिन इस चेत्र में आप आपकी जो समझ है और मेरे ममी पापा ने पड़ाया तो मेरे मेरे में जो काम की जो जिगेशा दिया में लोगों को भी इसका फाइदा मिले और तो मेरे को हमारे जो विदायक महुदे आदेने परदाप जी उन्होंने का कि मैं सुरू से मैं यू सामजे कारेक में सब जगे हर चैत्र में सभी समाजों में काम करने का मुझे मोगा मिला और सुरू से इच्छा है तो विदायक महुदे ने मेरे को का कि तुट उड़ा पड सब्सक्रा जीत कि आया उसके बाद में मुझे को पता निए था कि में उपर्दान बनुंगा है लेकिन उसमें में विडायक मह दुद hallu防 국 Țा की ववी ड़ता है औरमृ-णे अरीजी-चारी फुरा पुरी टीम थी इन Mmm और आगे काम करेगा इसलिए इन सबने मिलके मुझे उपरदयान बनाया अभी वह यही कहते हैं कि छोरा अच्छा है या बुरा हो गया है नहीं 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 देखो जो भी उनकी जो आदेस होते हैं वह काम अपन करते हैं और विशेशकर में किसमत वालाओं की मुझे सभी विश्वास पर खरा हुथ रहा हूं पाँ साल हमने परदान जी और हमने दोनों ने मिलके अच्छे से पंचा समीधी चले यह और आज विकास की गंगा बह रही है विदायक मोदे ने परदान जी ने जो काम किया उनके साथ में कंदा सक्ट कंदा मिला करके मैंने हर काम में उ परिसे सदश्य की नहीं दावेदारी की कोई बात नी है बस वही है कि जो भी अगर विदायक मोदे है और हमारे जो मंडले देख जी है और पूरी जो टीम है अगर यह कहेंगे चुना लगना तो जरूर लोंगा और यह कहेंगे आपको यह काम करना जो भी जिम्मेदारी दे क्या लगता है अगर आपको कोई जिम्मेदारी नहीं दी जाती है तब आप कौन सी जिम्मेदारी निभाएंगे बिल्कुल बिल्कुल जिम्मेदारी नहीं क्या संग्टन में बहुत सारी जिम्मेदारी एक मुझे कहेंगे यह काम करना वो करेंगे जिम्मेदारी देनी देन सब्सक्राइब करेंगे और विदायक मोदे ने अच्छा काम किया तो दूसरी बार विदायक बने तो हम आगे वापस जो उन्होंने इतने काम करें आप देख लो गोगुणा में किते बड़े-बड़े काम हुए गोगुणा में जो हमारे पास में पहले महाविद्याले नहीं इस चेत्र को टेस्पी में लागु करवाया है से बहुत सारे बड़े-बड़े काम उन्होंने करवाये एक आदिवाजी समाज के लिए एकलवी मोडल विद्याले ले और गाहं में सड़के पहुंचे बहुत सारे गिनाव तो बहुत सारे काम है तो उन जो काम है उनको हम सब मिलके बढ़ाएंगे उप परदान रहते हुए संगठन का ऐसा कौन सा काम किया आपने भारती जंता पार्टी के लिए पिछले दिनों में जिससे आपको खुद को संतुस्टी मिली और संगठन ने भी आपको काम को सराह हो कि यह काम आपने बहुत अच्छा किया संगठन का काम तो जब से समझदारिया यह जो भी दिया है किया है लेकिन अभी जो हमारे सदेश्ता अभ्यान चला था तो उसमें यहां गोगुंदा में मेरो को सभ परबारी नाव सिंग देवड़ा साब को परबारी और मेरो को सभ परबारी बनाया था तो हमने मिलकर के मंदले देख सब्सक्राइब अदेहलाल झीम, मामंत्री जी निचे जो आदेश काम किया और में उस काम से संतुष्ट हूँ हमने इतना काम किया कि हमारा गोगंदा आज पूरे जिले में हमें वाभी सहबाशी मिली कि हम अच्छा काम किया और उसमें मेरा भी अहम रोल था हम सब ने मिल करके अच्छा काम किया था इन दिनों भारतिय जहनता पार्टी को मजबूती देने के लिए और आने वाले राजसान पंचाईती राज कि आपने चुनाओं में आपके उमीधवारों को जिताने के लिए या आपके बूर्ड बनाने के लिए आप किस तरह के प्रियास कर रहे हैं då मुझे बी अम सभी अलग लग जगे पे मिटिंगे कर रहे हैं कहीं विक्तिगेत कहीं जाना आना वह साराale काम कर रहे हैं और वैसे फिल्ड मजबूत है और आज की तारीक में आपको देखा जाये तो लोग समझदार है लोग विखास देख करके आगे काम करने वाले कैसे हैं विदायक मोदे हमारे हैं अगर बारतीजनता पारटी के हैं तो आज की तो काम को चनफे की देखते हैं को पारतीजनता पार्टी की परदान बना हमारे आधन्य पुशकति थांचरी बने और में ओपरदां बनाud तो उसको देखते हुए हम अलग अभी जो हमारा काम है कि सब संक्तन हम अलग लग हमें जिम्मेदारी दिये उसे साब हम काम कर रहें पिल्ड में और उसका रिजल्ट अच्छा है पंचाहिती राज चुनाओं में यूओं की भूमी का क्या रहने वाली है यूओं को कितना आप मोका देने वाली है आपकी पार्टी आपको कोई आभास है उस चीच का बिल्कुल आभास है क्योंकि आप देखो आज जो भारते जन्ता पार्टी का अभी भी जो बोड़ है वह सारे यूओं का बोड़ है और आने वाले समय में मुझे विश्वास है कि सब मिल करके उसमें देना और विशेश करके वैसे तो है भी आज सोचल मीडिया का जमाना तो यूओं जिताना में बे और विकास चाहते है आज हर वेक्ति विकास चाहता है तो विकास को देखते हुए सब मिल करके करेंगे आगे बढ़ेंगे तो ये थे भारतिये जन्ता पार्टी के तीन स्थंब जिन से हमने आपको रुबरू करवाया ऐसे और कई पिलर है और ये तमाम मिलकर भारत्य जन्ता पार्टी को मजबूती यहां पर दे रहे हैं और इन सब का दावा है कि आगामी पंचाईती राज चुनाओ में साइरा और गोगुंदा में बाजपा का बोर्ड बनेगा ये तो इनके कयास है कौन कहेगा कि उनका बोर्ड नहीं बनेगा सब अपने अपने बोर्ड बनने की बात कहते हैं दावा करते हैं देखना होगा पंचाईती राज चुनाओ के परिनामों के बाद कि बोर्ड किसका बनता है ये पिलर बाजपा को मजबूती वाकई में दे रहे हैं या कॉंग्रेस इन से आगे निकलती है देखते रहिए डेली राजस्थान